नमस्कार सवाचर इडिया मैं आपका स्वागत है मैं हूँ भारत कोठियाल बात करते हैं पंजाब की जहां भारत वर्स में पोलियों के खात्मे के लिए जीरो से लेकर पांस साल के बच्चों तक पोलियों बूंदे पिलाई जा रही हैं अगर बात मोगा की करे तो मोगा में भी पोलियों दिवस के अवसर पर मोगा के विधायक हरजोत कमल ने छोटे बच्चों को पोलियों की बूंदे पिलाकर इस दिवस की शुरुवात थी विधायक हरजोत कमल के साथ मोगा के सिविल सर्जन, FMO और सरकारी एस्पताल मोगा का श्टाफ हाजिर रहा जानकारी दे तो जड़ी पोलियों दी बुमारी थियो नो रेडिकेट करन वास्ते, बंजाब सुकारवलों भी जड़े पोलियों दिया पूंका पड़ाओं वास्ते, 0 तो पांच साल दे बचे कवर कर लिए एक कैम्प लाया गया, तेन साल, तेन दिना दा आएक कैम्पा, और आज तक्र कर जाके पूंदा प्राकिट, और दोस्तान दे बिच्चों पोलियों है गाउनों खत्म करने तेना पूंदा की जाएका, इस सम्वन में मोगा के शिविल सर्जन डॉक्टर हरजिंदर पाल ने बताये कि मोगा में कुल बयानवे बूत लगाये गए हैं और ये तीन दिन का कै जिसमें घर घर जाकर भी बच्चों को पोलियों पिलाई जाएगी, उन्हाने कहा कि पोलियों जैसी खतरनाग बिमारी को भारत से खत्म करने के लिए सरकार द्वारा हर साल बच्चों को पोलियों की बूंदे पिलाई जाती हैं और लगबग पिछले दो तिन साल से कोई भी पोलियो का केस सामने नहीं आया है। उन्हाने मेडिया के माध्यम से लोगों से अपील की है कि जीरो से पांच साल के बच्चों को पोलियो की बूंदे जरूर पिलाए। जो लोग अंदे जांदे अपने देश्टे में इसका के बाइरस उत्फों अंदी इते पूरे चांस है कि तवारा तो कोई केस ना हो सके इसलिए पल्स पूली मुझे में अजेवी चलेगी नेशन नेवल ते साथ नेशन नेवल पे उसे प्रोग्राम दा हिस्सा जे आजे मोग अजे पूरे भारत में नागरिक शंशोदन बिल को लेकर रोश परदर्शन किया रहा है वहीं मोगा में इस बिल के हक में मार्च निकाला गया जिसमें बजरंग दल और विश्वा हिंदू परिशद के साथ अलग-अलग हिंदू जक्ते बंदियों की तरफ से इस बिल की हिमायत की गई और तिरंगा मार्च भी निकाला गया जानकारी देते हुए विश्वा हिंदू परिशद और बजरंग दल के कारे करताओ ने कहा कि मोगा की जनता द्वारा इतना सयोग देखकर वो बहुत क्योंकि उन्होंने कहा कि मोगा वासियों को और साथ-साथ पूरे देश को इस बिल के बारे में समझ आना शुरू हो गया है कुछ राजिनरिक पार्टियां अपने फाइदे के लिए इस बिल का विरोध कर रही है क्योंकि अभी तक किसी ने भी इस बिल को अच्छे से नहीं पड़ा है जिस कारण पूरे देश में रोश परदर्शन किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि ये मुस्लिम भाई चारे से नरोध करते हैं कि कि किसी पार्टी के बहकावे में आकर विरोध परदर्शन ना करें और अपनी छवी खराब ना करें कि जो समय परदर्शन कर दियें असे बड़ा सिंपल जा क्ष्ण है शारे समाच कु क्की चीज़ है करना चांदे हैं किश्ट्रिया करना ही करके मुखे बादे तुमना चांदे हैं किसे ने खिराफ नी है किसा नागृत करना करना कानून नहीं है किसे नो देश नो पिद्या नहीं जा रहा है किसे नो देश नो पिद्या नहीं जा रहा है रिक्वेस्ट है लोगानों कि जड़ा करनों कि साड़े प्रिस्मेक्टिट मानिये डॉक्टर बाबा रहा बेटकर जिने बनाया सीगा करना करो किन्या जथे बंदिया जड़ा रहा है किन्या जथे बंदिया एडिया जट्रणा वाच्काट रही है फोड़ा करना करें हैं गांधी को भी अबूस्दें ने में पबलीक प्रफर्टी इंशावादी ओकर रोध प्रदर्चन के कि हम सब्सक्राइब हैं काधिवादी के पूजने वाले एंसा वादी रूप में भी रोध प्रदर्शन किया जा सकता है घर बेट कर अगर आप रोध करेंगे समाज में कोई संदेश जाने जाने वाला नहीं है सरकार की शक्ति हम हैं उसके साथ कदम से कदम मिला कर आगर हम लो भी आती है और जाती रहेंगे लोग ते जानुं को ध्रम के वरुद्र है है तो बहुत ही गलत जानकारी समाज के अंदर दे रही हैं मैं सरकार के साथ हूँ, धरा सरकार के साथ हूँ, मैं इसका समर्थन करदा, जो भी पाकिस्तान, अफगानिस्तान और पंगला देश के अंदर प्रता अपने हिंदूस से करभाई हो रहे हैं, नाकता मिलनी चाहिए और हमारा ही देश की तरफ वो लोग देख सकते हैं, उनके ऐ लोगों को बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, इसी को लेकर जब हमारे सववाद्दाता विपन उकारा ने तड़के धुन्द में चलने वाले कुछ राहगीरों से बात की, तो उन्होंने कहा कि मजबूरी के चलते उन्हें जाना जरूर पड़ता है, लेकिन कुछ दिखाई नहीं देता, वहीं बच्चो को स्कूल छोड़ने जा रही, एक वैन के ड्राइवर ने बताया कि वो प्रभू का नाम लेकर गाड़ी चलाते हैं, क्योंकि इतनी धुन में उन्हें आगे जादा दूर तक कुछ भी दिखाई नहीं देता, बच्चो की सुरक् के बार तक ही बार तक ही, तुसी चार पंझ लांगा तो गोंदे देः हुआँ का ने के सुरक ल्यादार्या ने है चार पंज लाइअ तुछ नहें देगात हैता? यहां न फिर्टी देखाँ कानकतों फादाँ ज्यादा कुरा पहीं, तो चैनकी सोम कोर्ण होने जाने हैं तुसी पर रजानना है से तरह उने जाने हैं मैं? आ यहां, विजानना थे जितान है तुसी बहुत छांतों तौंद जी से पह रही है? जिए जिए अफ्ता हो गई जोड़ी दोला पैय रही है इससे तरह जाने और जाने पर बच्य लेकर बश्क्र बाध हुगा जी भाध मुझा जी बाध मुझा जी दूरता के दैस दातर हो न पानल पक्र देना भाध देना वाध दुटाम ने डिले चाहे लिए अच्छाण से जैट चेक, लीनियुने, पूचार को पता लगता, तॉन्द केसे कपने तक पूगी हो राइचिट अग्छा में जानना हो छानमा करने के देन तो पह रही हो तो काफी देन होंगे इधे नक्सान की ए फिर तोंदी केड़े पेंड़ तो है और कित्थे चले सी तुसे पाइब को लिए ख़र ताँड़ा जया तो अजय जया किस तरहां तोंदी किनी का रास्ते देशा बहुत चाहता जी किनी की दूरीता के दे पंजाब गोर्ण ने शिक्षक पातरता परिक्षा के अडमिट काड जाड़ी कर दिया है इस परिक्षक आयोजन दो बार टाला गया आपको बता दे की पी स्टेट परिक्षा परिक्षक आयोजन दो बार टाला गया था इस से पहले इस परिक्षक आयोजन 22 दिसंबर 2019 को किया जाना था लेकिन प्रशासनिक कारणों के चलते इस पांच जनवरी के लिए री सड्यूल कर दिया गया था इसके बाद पंजाब बोर ने 5 जनवरी को भी परिक्षा को टाल दिया इस मौके पर परिक्षा देने आये विद्ध्यार्टियों ने बताये कि इस बार भी उनको यकीन नहीं था कि परिक्षा होगी क्योंकि पहले दो बार ये परिक्षा टाल दी गई उन्होंने कहा कि कही ना कही सरकार की नाकामियाबी है क्योंकि भटेंडा के विध्यार्थियों के सेंटर मोगा बना दिये गए और दूसरे जीलों से मोगा आकर उनको परिक्षा केंदर ढूनने में दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है कि यह चाहोंगे दो वरी रादो है पेपर बिला असी कहांगे साधी बहुत इनने खजल खुरी करिया है पहला भी पर आदध होगा जिमें पठेंड़ ने मांसा देता किसी नो मोगा देता इस इत्वाल नो किटे होर देता है अधिन अब इस तरके सिरियां देतो रहे हैं मांस पर देना अमीज सीगी पर होगा जाए ने जी सानु आए लगदा सी भी अगया करने के इसानु आई खजल खराव करने के इनी ठांड जेनी दूरो दूरो ओना सारा नो बहुत अपक्षा होए कित ओं आयो दुसीं जैत्तों तो आए ते अज जमें किने वज़े चले से गे पांच वे चले हैं तो जोड़ा आए तो कि अन्य वरी पेपर दें आए ते एक लाख पे अतरहे आर जड़े विद्यार थी आज जे पेपर देंगे तर मंजास हो मेरे खाल चे जडिया पोस्टां खाली है की गाना चाहूंगे पुलिस अधिकारी ने बताया कि सुरक्षा को लेकर पुकता प्रबंद किये गए विद्यारती के बिना कोई भी बाहर से आने जाने वाला व्यक्ति परिक्षा केंद्र के अंदर दाखिल नहीं होने दिया जाएगा और साथ ही उन्होंने कहा कि विद्यारती सिर्फ अपना पहचान पत्र और एड्मिट कार्ड लेकर ही परिक्षा केंद्र के अंदर जा सकते हैं परिक्षा के अंदर नहीं जा सकता एक एक अडमेट कार्ड ना को पेन सर्फ एक आईडी प्रूफ एक अडमेट कार्ड दे अंदर लाके अंदर लाके जादा जाएगा पंजाब से विप्पनोकारा की रिपोर्ट इस रिपोर्ट पे तरही देश्वर दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जोड़े रहें समाचर इंडिया के साथ खबर से लेकर असर तर नमस्कार